तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे आप अपने पीसी पे अपने गेम की एफपीएस को इंक्रीज़ कर सकते हो। मतलब अगर पहले मान के चलो थर्टी मिल रहा था तो आपको लगभग पाँच दस एफपीएस और ज़्यादा मिल सकता है इस सेटिंग्स को चेंज करने के बाद। ठीक है, वीडियो को एंड तक देखना। तो फर्स्ट जो सेटिंग आता है जो कि कंट्रोल पैनल से आप कर सकते हो, और एक चीज़ जो कि मैं बता देता हूँ वो वाली चीज़ मैं इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, जो कि है रैम ओवरक्लॉकिंग। रैम अगर ओवरक्लॉक करोगे तो एफपीएस आपको ज़्यादा मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, कोई सा भी प्लेटफॉर्म हो, लाइक इंटेल हो जाए या एएमडी हो जाए, रैम ओवरक्लॉकिंग से आपको देख मतलब एफपीएस ज़्यादा देखने को मिलता ही है। ठीक है, वो अलग बात है, बट इस वीडियो में मैं ओनली सॉफ्टवेयर लेवल की जो कि हम लोग विंडोज़ ऑन होने के बाद जो चीज़ करते हैं उसके ऊपर हम लोग बता रहे हैं। ठीक है, बायोस की सेटिंग नहीं। तो आपको जाना है कंट्रोल पैनल खोलने के बाद पावर ऑप्शन पे। पावर ऑप्शन पे जाके अगर आपके पास एएमडी का प्रोसेसर है तो आपको इधर एएमडी वाले पावर प्लान देखने को मिल जाएगा, जो कि एएमडी के लिए स्पेशली कस्टमाइज होते हैं। ऐसे इंटेल के साथ भी आई थिंक होता होगा। तो आप अपना सेटिंग्स चेंज करके इधर हाई कर लेना, तो इससे क्या होगा, आपका जो सीपीयू का पावर कंज्यूमिंग लेवल है थोड़ा इंक्रीज़ हो जाएगा, और जो कि अपना फुल पावर पे अपना सीपीयू वर्क करेगा। तो इसका मतलब आपको गेम में भी परफॉर्मेंस अप देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये एक बेसिक सा सेटिंग है, ये ज़्यादातर लोगों को पता ही होता है। अब आ जाते हैं राइजन मास्टर वाली सॉफ्टवेयर पे। अगर आप एएमडी का प्रोसेसर यूज़ कर रहे हो, इंटेल में भी आई थिंक ऐसा कुछ सॉफ्टवेयर आता होगा, तो मेरे पास एएमडी का प्लेटफॉर्म है तो मैं एएमडी वाले ही दिखा रहा हूँ। तो आपको जाना है राइजन मास्टर में होम क्रिएटर मोड पे। क्रिएटर मोड पे जाने के बाद आपको इधर से ओवरक्लॉक वगैरह करोगे, या तो आपको कुछ नहीं करना, जस्ट सिंपली बूस्ट ओवर ड्राइव कर दो, उससे ही आपका परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाएगा। कुछ इधर उधर कुछ करने की ज़रूरत नहीं, ना ही ओवरक्लॉक ओवरक्लॉक, क्योंकि एएमडी थोड़ा हीट होता है, तो इस हिसाब से ओवरक्लॉक ना ही करो तो बेटर है ये, क्योंकि बहुत ज़्यादा पंगा होता है, रैम वगैरह भी ख़राब होता है। मैं ऐसा चीज़ें भुगत चुका हूँ इसलिए बोलता हूँ। प्रोसेसर वगैरह ओवरक्लॉक मत करो स्टॉक कूलर वगैरह पे, बहुत दिक्कत आती है। ठीक है, ये सेटिंग आपको करनी है। अब आ जाते हैं अगर आपके पास ग्राफिक्स कार्ड, ग्राफिक्स कार्ड पे ज़्यादा ध्यान देनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप एक ग्राफिक्स कार्ड डेडिकेटेड यूज़ कर रहे हो, जो लोग डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड नहीं यूज़ कर रहे थे उनके लिए वो वीडियो उतने तक ही था, और जो लोग डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड यूज़ कर रहे हो उनके लिए ये टोटल देखना। ठीक है, आपको जाना है ग्राफिक्स, मतलब अगर आप एएमडी का यूज़ कर रहे हो तो आपको तो एएमडी का एड्रेनालिन सॉफ्टवेयर के बारे में पता ही होगा, या third party vendor like Asus, MSI, कोई सा भी ब्रांड हो उनके भी after burner, G P U tweak ऐसे कुछ आते हैं सॉफ्टवेयर्स, तो उधर से भी आप ये सेटिंग्स को चेंज कर सकते हो। तो आपको जानिए अगर एएमडी का जो राय क्या बोलते हैं इसको, अबे यार रेडियन, हाँ रेडियन की अगर सेटिंग्स में जाना है एड्रेनालिन वाले, तो इधर आपको क्या देखने को मिलता है, इधर आपको जब जाओगे ग्राफिक्स पे, ग्राफिक्स पे आपको बहुत सारे मोड्स देखने को मिल जाता है, कस्टम भी कर सकते हो खुद से। तो अगर आपको गेमिंग ही सिर्फ करनी है, अगर स्ट्रीमिंग प्लस गेमिंग करोगे तो ई स्पोर्ट्स पे क्लिक कर लेना। Power saving mode normal use कर रहे हो, कुछ ज़्यादा टास्क नहीं है, पावर सेविंग। उसके बाद स्टैंडर्ड मोड एकदम बेसिक पे आ जाता है, वो भी सेट कर सकते हो। तो गेमिंग पे सेट करने से क्या होगा ना, वो एएमडी का कुछ टेक्नोलॉजी है, वो लोग क्या करते हैं कि गेम के एफपीएस के ऊपर फोकस करते हैं, थोड़ा बहुत जो पावर होता है ना पूरा इकट्ठा करके वो लोग इस चीज़ को बनाया है, तो जिस वजह से आपको एफपीएस ज़्यादा देखने को मिलता है, ऑप्टिमाइज हो जाता है एकदम आपका, आ, सीपीयू। और, और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप थर्ड पार्टी वेंडर्स की सॉफ्टवेयर यूज़ करोगे लाइक या एसूस का जीपीयू ट्विक वगैरह, तो इधर आपको क्या करना है, इधर आप अगर लाइक गेमिंग बूस्ट पे क्लिक करोगे, ऐसे गेमिंग बूस्ट मारोगे ना, ये लोग क्या करते हैं, ये जो सॉफ्टवेयर ऐसे बनाया गया है कि बैकग्राउंड में जितने भी विंडोज़ के फालतू के प्रोग्राम रन करते हैं या कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर रन करता है, पूरा ख़त्म कर देते हैं, किल कर देता है, वो एंड हो जाता है, उसके उसके टास्क बंद हो जाते हैं। तो उसके क्या होता है, तो C P U and G P U तो यूजेज खाली हो जाता है। तो जब आप गेम खेलने जाते हो ना, आपको स्मूथनेस देखने को और एफ पी एस में इंक्रीज देखने को मिलता है। तो वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। बाय बाय, मिलते हैं ऐसे वीडियो के लिए, ठीक है, बाय बाय।